जैसे जो पक्के धार्मिक लोग हैं, जैसे किसी में व्रत रखा हूँ, आप तो रखते होंगे ना, मैंने तो एक दो बर रखा है व्रत, वह भी खुंदक में रखा है, किसी खास धार्मिक भावना से ने रखा है, मेरी पत्नी यड़ जाती कि मैं करवा चौथ का व्रत रखू मैं रखूंगी रख, मैंने अब देखकर मैं जहेल नी पाऊंगा, मैं मेरे लिए कोई रखे मैं जहेल नी सकता है, तो मेरा नेवेदने की मत रखो, नहीं तो मुझे भी रखना पड़ेगा, मैं हिसाब बराबर करूँआ से दीसी बात है, मैं एहसान लेकि जिन्दन नी रह रहेगा, उसका उसके उमर बढ़ेगी, जो भकोस के खार है, उसके उमर कैसे बढ़ेगी, तो नहीं मानी, तो मैं भी आड़ गया, ठीक है, मेरे लिए तो रत रखना ऐसा है, आँखों में तेहरी रखतें ततनियां, चिंदियां, नीली, मेरा तो वह हाल, मैं केवल 6 गंटे हुआ रहा तो रात को सोने और उठने के बीच नहीं, उसके बिना मेरे लिए भूख है रहना बड़ा मुशकल है, मुझे तो हर दो घंटे में ठूसने का बनलब शौक है, आदब्स है, उसके बिना मेरा काम चल भी नहीं करता है, तो उस दिनोंने पहली बड़े बड़े मासु माँ को अपने पक्ष में कर लिया, बले मेरी माँ को, तो फिर एकदम शाम को चांदमान से देख लिया, छली से, फिर बोली, अब मैं पैर्च हूँगी अपने, मैं साथ में पैर्च हूँगा, मैं भी, तो एक बार ना टक हुआ जिन्देगी में, उन्होंने पैर्च कि इसलिए जिन्दा है, अब कोई क्या करें, ऐसे में बताईए ना, तो मुझे साल में एक बार बुरत रशना पड़ता है, बड़ा दुख होता है, कि दिन कहे आता है जीवन में, और दुख है, बहुत दुख है इस बात का मुझे, दिन बड़ा मुश्किल होता है, उस दि देट बादें को इले गजारा.